वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय मुंढाल की ऑनलाइन कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम आपको आपकी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग एक की वे आँखें नामक कविता करवाते हैं। तो प्रसंग सुनिए। प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक आरोह भाग एक की वे आँखें नामक कविता में से संकलित हैं। इसके कवि सुमित्रा नंदन पंत जी हैं। इस कविता के माध्यम से कवि ने एक शोषित पीड़ित किसान की मार्मिक दशा का वर्णन किया है। अंधकार की गुहा सरीखी। कवि कहता है कि एक शोषित किसान की स्थिति का वर्णन करते हुए कवि कहता है, किसान की आँखें अंधकार अंधेरे की गुहा माने गुफा सरीखी माने समान, उस किसान की आँखें जो शोषित पीड़ित किसान है, उस किसान की आँखें क्या है, उस अंधकार भरी गुफा के समान है। यानी जिस गुफा में अंधकार ही अंधकार भरा होता है, जहाँ तक भी जाते हैं सघन अंधकार ही अंधकार दिखाई देता है, उसी प्रकार उस किसान की आँखों में भी पीड़ा का दर्द भरा रहता है। उन आँखों से डरता है मन। कवि कहता है किसान की जो दुखों से भरी हुई आँखें हैं उनको जब मैं देखता हूँ तो मेरे मन में डर उत्पन्न होता है या मुझे डर लगता है। भरा दूर तक उनमें दारुण। कवि कहता है कि उन आँखों में दैन्य दुख का नीरव रोदन, किसान की उन आँखों में, शोषित किसान की आँखों में दीनता से भरे हुए, दीनता से भरे हुए अत्यधिक दुखों का मौन रुदन भरा हुआ है। क्या भरा हुआ है? मौन रुदन भरा हुआ है दूर तक, और दूर तक उनका समाप्त होने का नाम नहीं है। यानी किसान की आँखों में बहुत दूर तक क्या भरा हुआ है? दीनता से भरे हुए दुखों का मौन रुदन भरा हुआ है, जो काफ़ी दूर तक है, जो जिसका कभी समापन या अंत होता दिखाई नहीं देता। वह स्वाधीन किसान रहा। कवि कहता है कि आज वह किसान स्वतंत्र है। वह स्वाधीन किसान रहा। क्या है? कवि कहता है किसान स्वतंत्र रहा, आज किसान स्वतंत्र है, आज़ाद है। अभिमान भरा आँखों में इसका, और उसकी आँखों में उसकी स्वतंत्रता का क्या भरा हुआ है? अभिमान भरा हुआ है। उसे इस बात का गर्व है, उसकी आँखों में इस बात का गर्व है कि वह स्वतंत्र है। लेकिन फिर भी क्या है, उसकी दशा में किसी प्रकार का कोई सुधार नहीं आया है। स्वतंत्र भले ही है किसान, लेकिन उसकी पीड़ा, उसके दुख आज भी वैसे के वैसे हैं। छोड़ उसे मझधार आज।
कवि कहता है, संसार कगार सदृश भय किसका। कवि कहता है कि यह संपूर्ण संसार आज किसान को उसके पीड़ा और दुखों की मझधार में छोड़कर, उसे समस्याओं से ग्रस्त ग्रस्त समस्याओं में ग्रस्त छोड़कर कगार किनारे के सदृश समान भय किसका। संपूर्ण संसार के लोग किनारे की ओर बहकर खिसक गए। जैसे मझधार में धाराएँ मझधार में बहती रहती हैं, किनारा उन धाराओं से अलग होकर एक तरफ खिसक जाता है, उसी प्रकार कवि कहता है कि संसार के लोग उस किसान को मझधार में छोड़कर, समस्याओं से, विपदाओं से ग्रस्त छोड़कर के संपूर्ण संसार के लोग किनारे की तरह खिसक गए। तो इस पद के माध्यम से कवि किसान की की दयनीय स्थिति का वर्णन करता है। भाषा सहज सरल खड़ी बोली, तत्सम तद्भव शब्दावली, प्रसाद गुण और करुण रस, छंदबद्ध।